नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे पौधा गन्ने के अंदर जुलाई के महीने में ऐसे कौन-कौन से कार्य हमें करने हैं जिन कार्यों को करने की वजह से हमारे जो गन्ने की हाइट है वह ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ सके, गन्ने की मोटाई बढ़ सके और गन्ने की जो रिकवरी है, जो गन्ने का आने वाला उत्पादन है वह हमें कम से कम 15 से लेकर 20% तक हम बढ़ा सकें। तो ऐसे 3 से 4 कार्य मैं आज आपको बताऊंगा और कुछ ऐसे फर्टिलाइजर्स के बारे में बताऊंगा कि जिनका यदि आप उपयोग करते हैं तो आप पिछले साल के मुकाबले लगभग 15 से लेकर 20% तक ज़्यादा उत्पादन अपने गन्ने की फसल से आप निकाल सकते हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखें, तभी आप एक सही और एक अच्छी जानकारी ले पाएंगे। किसान भाइयों, मैं हर रोज़ की तरह पिछली वीडियो से 4 से पाँच, पाँच कमेंट लेता हूं। यदि आपको ये सही लगता है तो आप मुझे बताएं और यदि ये सही नहीं, नहीं लगता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आगे से ये कमेंट लेने बंद कर दूंगा। तो पहला जो कमेंट है, पहला कमेंट है हमारा इदरीस अहमद जी का। इन्होंने पूछा है, मैंने अपने खेत में एन पी के उन्नीस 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 और हमला और सल्फर का स्प्रे किया है, यानी कि नौ लग में, यानी कि पौधा गन्ने में 15 दिन हो गए हैं, क्या मुझको अब फटेरा भी डालना पड़ेगा, प्लीज़ टेल मी। तो इदरीस अहमद जी, मैं आपको बताना चाहूँगा जो प्रोडक्ट आपने डाले हैं यानी कि एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस, हमला और सल्फर, ये जो हैं ज़्यादा लंबे समय तक कार्य नहीं करते हैं। और जो फटेरा है, ये इसका जो कार्य है यह लगभग 2 से लेकर 3 महीने तक लंबे समय तक यह कार्य करती है और आपके गन्ने का जो रोगों से बचने की जो क्षमता है उसे बढ़ाती है, रोगों से बचाती है आपके गन्ने को। और इससे कहीं ना कहीं ये इसके अंदर एक हल्का ग्रोथ प्रमोटर भी पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से जो हमारे गन्ना होता है इसकी ग्रोथ भी इसके अंदर होती रहती है। तो मेरे हिसाब से आपको इसके अंदर फटेरा लगाना चाहिए। कम से कम आप 25 दिन के बाद फटेरा लगा सकते हैं, जो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देगा। अगला जो कमेंट आया है वह है विनय पटेल जी का। ये कहना है, भाई गन्ना गायें खा गई है, बताइए गन्ना तेज़ी से ग्रोथ कैसे करे, प्लीज़ रिप्लाई। तो विनय पटेल जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आपके गन्ने की फसल को गाय ने खा लिया है तो आप उसके ऊपर सागरिका या फिर एन पी के उन्नीस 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 और बायोविटा, इनमें से किसी भी एक का आप अच्छे से इसका स्प्रे कर दीजिए और नीचे आप एक कोई भी अच्छा सा ग्रोथ प्रमोटर लगा दीजिए, या फिर आप इसके अंदर नीचे सागरिका 4 से 5 किलोग्राम और इसके अंदर यूरिया मिक्स करके इन दोनों को नीचे लगा दें। आपके गन्ने की जो ग्रोथ है काफ़ी तेज़ी से के साथ हो सकती है। और यदि गन्ना आपका ज़्यादा ही खा लिया है तो आप इसके अंदर जिब्रेलिक एसिड का उपयोग भी कर सकते हैं, जिससे जो गन्ने की ग्रोथ है वह काफ़ी तेज़ हो जाएगी। और विनय पटेल जी, एक आता है ग्रोथ के नाम से, आपको एक लिक्विड मिल जाएगा, वह भी काफ़ी अच्छा है। यदि आप उसे 250 ग्राम प्रति बीघे के हिसाब से उसका स्प्रे आप अपने गन्ने की फसल के अंदर करते हैं तो गन्ने की जो ग्रोथ है वह तेज़ी के साथ हो जाएगी और आपका जो गन्ना छोटा रह गया है या जो गाय की वजह से गाय ने खा लिया है वह काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगला जो कमेंट है वह आया है दीपक कुमार जी का। ये कहना है, गन्ने में से जो कल्ले निकलते हैं वो सूख रहे हैं, कृपया इससे बचने का उपाय बताइए। तो दीपक कुमार जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके गन्ने के खेत के अंदर फंगस का अटैक आ चुका है, आपके खेत के अंदर फंगस लगी हुई है, इसी वजह से जो आपके नए नए कल्ले निकल करके आ रहे हैं वह बार बार सूख रहे हैं। तो आप इसके अंदर एक तो सल्फर का उपयोग कीजिए, अपने गन्ने के अंदर आप सल्फर का उपयोग कीजिए। डब्ल्यू डी जी नाइन्टी परसेंट में या फिर एट्टी परसेंट में जो आपको सल्फर आती है वह सल्फर आप ले सकते हैं। चार से पाँच किलोग्राम सल्फर ले लें और प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका उर्वरक मतलब इसका उर्वरक आप अपने गन्ने की फसल के अंदर करवा सकते हैं। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके खेत के अंदर इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और साथ में आप इसके अपने खेत के अंदर कोई भी एक अच्छा इंसेक्टिसाइड का उपयोग कर सकते हैं। आप चाहें तो इसके अंदर वर्टेको का उपयोग कर सकते हैं, फटेरे का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप इनका उपयोग भी इसके साथ करते हैं तो आपके खेत के अंदर जो समस्या आ रही है, जो नए नए कल्ले आ रहे हैं वह सूख रहे हैं, ये सूखने बिल्कुल ही बंद हो जाएंगे। उम्मीद है आपको मेरी जानकारी काफ़ी अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक आप ज़रूर करें। अगला जो कमेंट है किसान भाइयों, वह कमेंट है हमारे अनिरुद्ध सिंह जाट जी का। ये कह रहे हैं कैल्शियम नाइट्रेट 25 किलोग्राम का बैग आता है, क्या इसको दो बार में प्रयोग करें या दो केजी बोरोन के साथ डाल दें, क्या इसका पौधा गन्ने में भी उपयोग कर सकते हैं? तो अनिरुद्ध सिंह जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, आप कैल्शियम नाइट्रेट 25 किलोग्राम का जो बैग आता है इसे आप दो बार में उपयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन कम से कम आपको ये अठारह से बीस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसका उपयोग आपको करना चाहिए, तब आप एक इसका अच्छा उत्पादन इससे निकाल सकते हैं। और इसका उपयोग आप पौधा गन्ने में भी कर सकते हैं, पेड़ी गन्ने में भी कर सकते हैं, दोनों में कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं मिलेगा, आपको ज़्यादा बेनिफिट इससे देखने को मिलेंगे। अब जो आज की जो हमारा टॉपिक है कि गन्ने की फसल के अंदर जो हमें उत्पादन बढ़ाना है वह हम किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, बात कर लेते हैं उसके ऊपर। तो सबसे पहले तो किसान भाइयों आपको ये देखना है कि ये जो समय चल रहा है, जुलाई का महीना चल रहा है, इस समय पर आपको अपने गन्ने के अंदर जितनी भी पत्ती आपके अंदर गन्ने के अंदर होती है उस सारी पत्ती को उतारना है। पत्ती कहाँ तक उतारनी है बात करते हैं इसके बारे में। जितनी पत्ती हमारा जो पौधा गन्ना है या फिर हमारा जो पेढ़ी गन्ना है, जो पत्ती गन्ना छोड़ रहा है उस पत्ती को आपको हटा करके नीचे डाल देना है। नीचे यदि आप उसे डालते हैं तो इसके दो से तीन फायदे आपको मिलने वाले हैं। जैसे कि आप जिस गन्ने से आपने पत्ती हटाई उस गन्ने का जो साइज है, उस गन्ने की जो मोटाई है वह धीरे धीरे बढ़नी शुरू हो जाएगी और गन्ना जो है आपका हल्का हल्का मोटा होना शुरू हो जाएगा। उसके अंदर जो है मिठास की रिकवरी भी ज़्यादा होगी और गन्ने के अंदर जो वजन है वह भी बढ़ कर करके आएगा। दूसरा इसका फ़ायदा हमें किसान भाई ये मिलने वाला है कि जो पत्ती आप नीचे गिरते हैं वह नीचे सड़ जाएगी, गल जाएगी और उसकी वजह से नीचे ये डिकम्पोज होने के बाद आपके खेत को कहीं ना कहीं पोषक तत्व के रूप में बहुत सारा खाद आपके खेत गन्ने को मिलेगा और आपके गन्ने की जो हाइट है, जो ग्रोथ है, जो मोटाई है, जो लंबाई है, वह सभी इससे बढ़ जाएगी। तो इसलिए आपको अपने गन्ने के खेत के अंदर से पत्ती को ज़रूर हटाना है। पत्ती वहीं तक हटाएं जहां तक गन्ना पत्ती छोड़ रहा है। ऐसा बिल्कुल भी ना करें कि जहां जहां पर गन्ने ने पत्ती नहीं छोड़ी है उस पत्ती को भी यदि आप जानबूझकर हाथ से तोड़ते हैं तो ऐसा करने पर आपको किसान भाइयों नुकसान होगा। इसलिए आपको पत्ती उतनी ही हटानी है जितनी गन्ना छोड़ रहा हो। इस बात का आपको बहुत ही खास तरीके से विशेष ध्यान देना है।
कुछ किसान भाई ऐसे ही ऊपर की पत्ती हटा देते हैं, हटाते रहते हैं, उससे नुकसान हमें हो जाता है। गन्ने की हाइट भी बढ़, बढ़ मतलब बढ़नी बंद हो जाती है, हाइट कम बढ़ती है, उससे हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। अगला कार्य जो किसान भाइयों हमें इस समय पर करना है, यदि आपका जो पौधा गन्ना है या फिर आपका पेढ़ी गन्ना है, यदि उसकी हाइट लगभग लगभग आठ से दस फीट के आसपास आ चुकी है तो आपको अपने गन्ने की पत्ती उतारने के बाद गन्ने की बंधाई अवश्य करवानी है, क्योंकि गन्ने की बंधाई यदि आप नहीं करवाएंगे तो आपका गन्ना जो है नीचे गिर जाएगा और उससे कहीं ना कहीं जाकर के आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। जिस तरह से मैंने बताया पत्ती उतारने का फ़ायदा, तो पत्ती उतारेंगे यदि आप तो गन्ने की जो हमारा वजन है गन्ने के अंदर वह हल्का हो जाएगा और हवा आसानी से पार हो सकेगी। यदि आंधी आती है, तूफान आता है, बारिश पड़ती है तो हमारा गन्ना जो है वह गिरने से कहीं ना कहीं बच जाएगा। इसलिए आपको गन्ने की पत्ती भी उतारनी है, गन्ने की बंधाई भी अवश्य करवानी है। गन्ने की बंधाई किसान भाइयों इस तरीके से करवानी है कि जहाँ पर हमारा जो गन्ने के पत्ते होते हैं वह पत्ता हमारा बनना नहीं चाहिए, यानी कि जहाँ तक हमारे गन्ने के अंदर गन्ना पड़ा हुआ है वहीं तक आपको गन्ना बंधवाना है, उसके ऊपर आपको गन्ना नहीं बंधवाना है। कुछ किसान भाई क्या करते हैं कि जहाँ पर हमारा अगोला होता है वहाँ तक गन्ना बंधवा देते हैं, उससे हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो किसान भाई ये तो हैं दो बेस ऐसी बातें जिनका यदि आप उपयोग करते हैं तो आपके गन्ने की जो हाइट है, जो मोटाई है, जो ग्रोथ है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। अब बात बात कर लेते हैं इस समय पर हमें कौन से उर्वरक का उपयोग हमें अपने गन्ने की फसल के अंदर करना चाहिए। तो किसान भाई जैसा कि मैं पहले आपको बता चुका हूं कि गन्ने की मोटाई के लिए कैल्शियम, बोरोन और हमारा पोटोस, पोटास, इन तीनों का बहुत ही अहम रोल होता है, इसलिए इनकी मात्रा आपको अपने गन्ने की फसल के अंदर अवश्य ही लगानी है। यदि आप जानना चाहते हैं कि इसकी कितनी कितनी मात्रा हमें लगानी है तो आप कमेंट करें, मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बना करके आपको दूंगा जिसमें मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाऊंगा कि गन्ने की लंबाई, मोटाई और ग्रोथ के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।